So hello guys welcome to Government Prep Desk. आज की जॉब अपडेट जो हमारी होने वाली है वो बहुत ही अमेजिंग होने वाली है। यहाँ पे जो जॉब अपडेट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 10th पास कैंडिडेट के लिए एंड 12th पास कैंडिडेट के लिए, और ये बहुत ही अमेजिंग यहाँ पे होने वाला है क्योंकि यहाँ पे आप इस जॉब को ले सकते हो बिना किसी Interview के एंड बिना किसी अपने असेसमेंट टेस्ट के या बिना किसी एग्जाम के, जो कि एक बहुत अच्छी चीज़ है 10th एंड 12th पास कैंडिडेट के लिए। आप पहले किसी जॉब के फॉर्म को अप्लाई करते हो, फिर उसका एग्जाम देते हो, Interview देते हो, देन आपको जॉब मिलती है। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं होगा, यहाँ पे आपको डायरेक्ट रिक्रूट किया जाएगा। सो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, डिस्कस करेंगे इसको पूरा नोटिफिकेशन, क्या ये जॉब होने वाली है, कौन सी प्रोफाइल पे ये जॉब होने वाली है, कौन कौन कैंडिडेट इसको अप्लाई कर सकते हैं एंड अप्लाई करने के बाद आपको सैलरी कितनी मिलेगी, इन सारी चीज़ों को वीडियो में आगे डिस्कस करेंगे। सो इसी के साथ आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो welcome back guys, direct चलते हैं इसके नोटिफिकेशन की तरफ। ये जो जॉब डेट निकल के आ रहा है, निकल के आ रहा है आपका CCL की तरफ से। CCL आपका स्टैंड करता है Central Coalfields Limited. ये एक Mini Ratna PSU कंपनी है जो कि Government of India के अंडर आता है। मतलब, मतलब आपके यहाँ पे जो जॉब है वो सिक्योर होने वाली है, बट ये एक प्रॉपर जॉब नहीं है, ये बेसिकली apprenticeship प्रोग्राम है। यहाँ पे आपको कुछ टाइम ऑफ पीरियड के लिए यहाँ पे आपको रखा जाएगा, रिक्रूट किया जाएगा और यहाँ पे आपको सारी चीज़ें सिखाई जाएंगी कि किस तरीके से एक पूरी इंडस्ट्री रन होती है। सो सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कि 10th पास कैंडिडेट के लिए यहाँ पे कौन सी प्रोफाइल होने वाली है। यहाँ पे 10th पास कैंडिडेट एंड जिन्होंने अपनी आईटीआई कंप्लीट कर रखी है उनके लिए जो पोस्ट होने वाली है वो ट्रेड apprenticeship की होने वाली है एंड उसके अंडर के जो यहाँ पे ट्रेड्स होने वाले हैं वो आपके होने वाले हैं electrician, fitter, mechanical diesel, machinist, turner, secretarial assistant, accountant, accounts executive, welder, surveyor. ये सारी ट्रेड्स आपकी 10th पास कैंडिडेट वालों के लिए होने वाली है अगर उन्होंने अपनी आईटीआई कंप्लीट कर रखा है इस डिसिप्लिन में। अब बात करते हैं हमारी 12th पास कैंडिडेट वालों की पोस्ट के ऊपर। अगर यहाँ पे आपने अपनी 12th pass physics, chemistry, bio में कंप्लीट करी है तो इन पोस्टों के ऊपर आप यहाँ पे रिक्रूट किए जा सकते हो, जिसमें से फर्स्ट आपकी होने वाली है medical laboratory technician, pathology in radiology and तीसरा यहाँ पे आपका होने वाला है डेंटल लेबोरेटरी टेक्नीशियन। बात करते हैं हमारी अगली पोस्ट की, तो वो होने वाली है हमारी सर्वेयर एंड वायरमैन की। यहाँ पे 10th पास कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं इस जॉब को, अगर उन्होंने आईटीआई कंप्लीट करी है तो नो इशू, वो यहाँ पे इसको अप्लाई कर पाएंगे। बट सेम टाइम पे 12th पास वाला कोई आ जाता है जिसने पीसीएम से अपना कंप्लीट कर रखा है 12th, तो यहाँ पे उसको एक्स्ट्रा प्रेफरेंस यहाँ पे दी जाएगी। बात करते हैं यहाँ पे अगले ट्रेड की, तो वो आपको होने वाला है multimedia and web page designer. उसके बाद यहाँ पे आपका आता है mechanic repair and maintenance of vehicle, mechanic earth moving machinery. अगर आपने अपनी 10th पास कंप्लीट करी है आप यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, लेकिन 12th पास वाला कोई पीसीएम वाला होगा तो उसको यहाँ पे प्रेफरेंस दी जाएगी। तो इन सभी ट्रेड्स के लिए यहाँ पे आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। अब बात करते हैं ड्यूरेशन ऑफ ट्रेनिंग की, उसका ड्यूरेशन कितना होने वाला है। तो जैसा आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रेड अप्रेंटाइज वाले जो ट्रेड्स हैं उनकी जो ड्यूरेशन रहने वाली है वो 1 ईयर रहने वाली है एंड अदर जो फ्रेशर अप्रेंटाइज वाले हैं उनकी ट्रेनिंग का ड्यूरेशन जो रहने वाला है कुछ का 15 मंथ्स रहने वाला है एंड कुछ का 24 मंथ्स रहने वाला है। एंड आपको यहाँ पे जो स्टाइपेंड मिलने वाला है वो आपको 7000 मिलने वाला है एंड अदर पोस्ट के लिए यहाँ पे 6000 मिलने वाला है। बात करते हैं तो सिलेक्शन प्रोसेस की, तो सिलेक्शन प्रोसेस बहुत ही ईजी है, कोई एग्जाम कोई Interview नहीं होगा, डायरेक्ट आपके मार्क्स के बेसिस पे यहाँ पे आपको सेलेक्ट किया जाएगा, देन आपको यहाँ पे रिक्रूट किया जाएगा। एंड बात करते हैं इसके फॉर्म अप्लाई की, तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां पे जाके apprenticeship India dot G O V dot in पे आपको जाना है एंड वहां पे जाके क्लिक करके इन पोस्ट के ऊपर अप्लाई कर देना अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग। अब बात करते हैं यहाँ पे इसकी एज लिमिट की, तो इसकी एज लिमिट रखी गई है 18 टू 27 और अगर आप S C S T category से बिलोंग करते हो यहाँ पे तो आपको एक्स्ट्रा एज रिलैक्सेशन देखने को मिल जाएगा।
एंड अब बात करते हैं इसके लास्ट डेट की, तो इसकी लास्ट डेट होने वाली है अट्ठारह जून। सो उससे पहले इसके फॉर्म को अप्लाई कर लेना। बहुत ही सही जॉब अपडेट है, जॉब अपडेट बोलो या apprenticeship अपडेट बोलो, क्योंकि यहाँ पे आपको लर्निंग प्रोस्पेक्टिव से बहुत ज़्यादा सीखने को मिलेगा। एंड यहाँ पे एक आपको जो फ्रेशर वाला टैग होगा वो भी आपका हट जाएगा। एंड आप अगर किसी ऐसी कंपनी के साथ काम करो जो Government of India का पार्ट है तो आपकी वैल्यू बहुत ज़्यादा यहाँ पे हो जाती है। एंड आपको अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें। एंड गाइज मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट सरकारी जॉब अपडेट के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.